एक आदमी के घर डाकू घुस गए और उन्होंने लूट का सारा सामान ट्रक में लाद दिया। अंत में उस आदमी ने एक संदूक की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, भाई, इसे भी ले जाओ प्लीज़। डाकुओं का सरदार शादीशुदा था और अकलमंद भी तो उसने पूछा, क्यों रे, इसमें तेरी बीबी है क्या, जो तू खुद इसे ले जाने के लिए बोल रहा है? आदमी बोला, नहीं नहीं, बीबी तो अलमारी में चली गई, इसमें मेरी सास है, जिससे मैं सबसे ज़्यादा डरता हूँ। पाँच हज़ार करोड़ का टर्नओवर करने वाले बाबा रामदेव से निवेदन है कि वे पतंजलि गर्लफ्रेंड भी लॉन्च कर दें, जो पिज़्ज़ा बर्गर के बजाय आयुर्वेदिक चूर्ण खाती हो। एक बेरोजगार आशिक का निवेदन। एक आलसी आदमी अपने दोस्त को समझा रहा था, वॉकिंग करने से चर्बी कम होती है तो हाथी का वज़न कम क्यों नहीं हुआ? दूध पीने से शरीर का विकास होता है तो बिल्ली आज भी वर्षों से ऐसी ही छोटी क्यों है? रोज जल्दी उठने से घर में समृद्धि आती है तो न्यूज़पेपर बांटने वाला ऑडी कार में क्यों नहीं घूमता? भाई मेरा फ़र्ज़ था बताना, आप भी ज़्यादा भ्रम में ना पड़ो तो सही है। देर रात एक पति पत्नी पार्टी से लौट रहे थे। रास्ते में पुलिस ने उनकी गाड़ी रोकी और तलाशी लेने लगे। गाड़ी के कागजात वगैरह चेक करने के बाद इंस्पेक्टर ने पत्नी की ओर इशारा करते हुए पति से पूछा, ये मोहतरमा कौन है? पति बोले, मेरी पत्नी है। इंस्पेक्टर बोले, कोई सबूत है आपके पास जो यह सिद्ध कर सके कि ये आपकी पत्नी है? पति पहले तो दो तीन मिनट के लिए सोच में पड़ गया, फिर गाड़ी से उतरकर इंस्पेक्टर को एक ओर ले जाकर धीरे से बोला, सर, अगर आप किसी तरह यह सिद्ध कर दें कि ये औरत मेरी पत्नी नहीं है तो मैं अपना पच्चीस लाख का बंगला आपके नाम कर दूँगा। इंस्पेक्टर साहब वहीं बेहोश।